Hey everyone, hey CA final students, कैसा गया आपका paper advance auditing and professional ethics का? तो मेरे को प्लीज़ जल्दी से बताओ अपने कमेंट सेक्शंस के अंदर। जो मैंने स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के ऊपर आपको कुछ चीज़ बताई थी, क्या वो उसमें से कुछ कवरेज हुई क्या, और कितने नंबर का अटेम्प्ट आपने किया, किस लेवल का पेपर आपका advance auditing and professional ethics का पूछा गया था, इसकी एनालिसिस भी मैं आपको लेके आऊँगा once you have complete all the paper, right. एक बार आपके चारों पेपर होने दो, उसके बाद मैं आपको वन बाय वन हर एक पेपर का एनालिसिस ला के दूंगा, राइट। आपने क्या गलतियां करी हैं, क्या नहीं करी है, वो एग्जाम्स के बाद की बात है, लेकिन अभी आपका चौथा पेपर रिमेनिंग है, राइट, that is आपका इकोनो, आपका कॉर्पोरेट लॉ। तो लॉ का पेपर अभी बाकी है, तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपका पेपर गया कैसा। और advance auditing and professional ethics में आप मेरे को ये बता सकते हो कि कंपनी ऑडिट में से कितने मार्क्स का पूछा गया था। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो कंपनी ऑडिट को लेकर के कंसर्न थे, मैंने उनको बताया भी था, शायद हो सकता है मेरी बात सही हो गई हो, तो प्लीज़ मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ how much you have attempted, right, कितना आपने अटेम्प्ट किया एग्जाम्स के अंदर। अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, अगर आपका पेपर थोड़ा सा भी डिफिकल्ट ऐसा गया है, मतलब, अ, एवरेज पेपर गया है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी फोर्थ पेपर पे आप फोकस करो, उसके बाद मैं एनालिसिस करके दूंगा। हो सकता है जो चीज़ हम सोचते हैं कि यार ये गलत हो गया, वो बाद में सही हो जाता है, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे को जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर कैसा पेपर गया आपका।